हाई एवरिमर वेकम बैक तो अनादर बन इंट्रेस्टिंग वीडियो तो मैं आपके लिए आज लेकरा है कुछ इस तरी की टॉप की डिजाइन जो की स्लीव कावल स्लीव से इसके तो मैं पहले स्लीव कट करूँगी तो मैंने नॉर्मल स्लीव लिए और उस पे 5 इंच तक मै मैं आप लाइन ड्रॉ करूँगी वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है सो आप एंच तक जरूर देखना अब मैंने लाइन ड्रॉ की है अब मैं इसे थोड़ा सा कट कर दूँगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा चाहता लग रहा था तो मैंने कट कर दिया इसे तो यह नॉर्मल स्ल्यू से पास इंट तक मैंने आगे उपर की तरफ से बढ़ाया है अब मैं छोटे-छोटे से इसको कट करूंगी और पाच स्ट्रिप्स निकालूंगी इस तरह से तो हमें चार काउस बनाने हैं मैं फोर काउस बनाऊंगी टोटल मैं पाचवा काउस नहीं बनाने वाली तो मैंने एक पेपर लिया है उसमें मिडल में एक लाइन डॉकी है मैंने बिल्कुल मिडल में अब मैं एक इंच का पहले गैप लोगी उपर से फिर त्री इंच का मैं मैंने 3 इंच का इंच की कावल बनाँगी में जो मैंने सिट्रिप काटे थे पहले कटकिए ठे वह मैं अब उसे जो एक इंच का गैप था उसको मैं पराद के हल के से क्यूर कर दूंगी ऐसे में में चार सिय प्कर दूंगी इसको पेपर पर तो यह मेरी तिसरी स्ट्रिप है तो मैंने पिन की हेल्प से सेक्यूर के है तो ऐसे मैंने चार पिन की हेल्प से सेक्यूर के है और जो श्ली उसका नीचे वाला हिस्सा था अब मैं उसे नीचे लगाऊंगी तो हमारा ये नीचे वाला हिस्सा था इसली उसका तो मैं इस तरह से यह एक्जि अब मैं इसे स्लूज के ऊपर रखूंगी इस तूफोर स्लूज ने सॉरी ए मेरा प्लोथ ले आए इस तो दोनुफी स्लूज हमारे साहता से निकल जाएंगे कि मैं कट करना है कि तो है कि अगourd कि इसे हमें चोटे-चोटे से कर्श क्रशा अगया नहीं है जो भी हमने 1 इंच और 3 का गेप रखा था तो एक पर ट्रेंच कर सी लाइन ट्रोग वैंच से हमें आ यहां नहीं हमें एक इंच और थ्री इंच के कट्स लगाने हैं और उसके बाद मैं आपको सिभाऊंगी एक पेपर पर कैसे काउल बनता है तो एक पेपर मैंने थोड़ा सा कट के लिए उपर से इसका काउल बना के दिखाते हूं और उसके बाद मैं फैबरीप पर बना दूंगी तो एक तो इस तरह कपड़े पर मैंने बना लिया है और पीन से मैंने इसे से क्यों कर लिया अब हमें स्टिच ऑल ओवर स्लीवस के ऊपर मैं लगा रहूंगी तो मैं नॉर्मल स्टिच कर रही हूं ताकि हमें आसानी वह स्टिचिंग करते वक्त अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए कमेंट किजिए और शियर भी किजिए कि दोनों स्लीवस मेरी हो गया रेडी स्टिच भी कर लि बैक और फ्रंट उसकी कटिंग में बताऊंगी इसके लिए मैंने फोर फोर्ड कपड़ा ले आए और मैं 15 इंच तक हाइड टोकूंगी 14 मुझे तैयार चाहिए तो 15 इंच मैंने लिया है और मैं 7 इंच आर्मोर और 7 इंच में शोल्डर ले रही हूं यहां कि तो मेशर आलमोर वोर शोल्डर हो गया है और शोल्डर का मैंने सिर्भ लिए 5 ओंच लिए और बाकी नेट लिया है मैंने 4.5 इंच तो जैस साइज में 8 ले रही हूं टोटल जैस साइज 32 आय Congressman दिए 8 लीए ठेसका फोर'll बतोर्ड और वेस्ट मैंने एक्स्टा मार्जिन के लिए रखा है और मैं बैक में और फ्रंट में प्लिट्स भी डालूंगे दोनों सैड से थोड़ी सी तो नेक में फोर इंच तक ले रही हुए बोट नेक टैप थोड़ा सा डीप रखा है मैंने फोर इंच तक ह Colin ल मुझे उतना पॉसंद दे एक्सफार निया के सकते हैं अब क्शे नेके बाद मेरे टू पार्स हो गके और फ्रंट आप जो नीचे वाला हिस्सा है उसे में तैयार करूंगी यह मैंने 25 इंच का हाइट लिए कपड़े की 25 इंच तो मैं 24 में मेरा हो जाएगा उतनी हाइट मुझे चाहिए तो मेरा आराउंड एट डेड़ से जादा ही होगा मेरा कपड़ा यह मेरे दो पार्ट्स बज़ लेते हैं से भी मैं जॉइन करने के पाद यह थना कपड़ा है और उसको एक साइड से हमें सुई और धागा की हर्प से जो नौर्मल स्टिच करते हैं मैं वैसा करना है सभी एक तरप से करना है वेस्ट जो हमरा वेस्ट साइज है वा से करना है जो हम नौर्मल स्टिच करते हैं वैसा करना है दूसरे एंड तक हमें ऐसा ही करना है तो उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी सब इन तक आया है कि स्टिच करते हैं कि स्टिच करने के बाद हमें इसी थोड़ सा एक धागा हमें खिशना है तो बहुत ही अच्छे पीट्स पर जाते हैं उस पर और यह मेरा वेस्ट साइज के हिसाब से में इसे 14 इंच का कर दोंगी तो 28 टोटल वेस्ट है साइज तो मेरे 14 इंच हा रहा है एक दोनों साइट से तो एक टोटल 20 इंच होना चाहिए था 28 इंच तो मेरा 15 इंच आ रहा है तो 13 इंच में थोड़ा सा कम कर दोंगे से तो यह बराबर 28 इंच ता आ जाए लब दूरा अब मैं इसे एक टाखा लगा रहे हूं इसके बाद हम करेंगे इसको स्टिंच और नीचे से भी हमें एक फोल करते हुए नीचे का भी पाट हमें तैयार कर लेना है और इसे पोला हमें तयार करना तो नीचे का और ओपर का हो गई हमारा अब इसे में एक स्टेच लगा रही हूं जो हमारा वेस्ट पार्ट है वहाँ करने के बार मैं नीची को भी एक फोर्ड करकर उसे भिस्टेच कर लोगी LIZפ करना है बहुत ही किनारे पर हमेंसे लाई लगा निए अंदर की तरप सी किनारे पर तो बहुत अच्छा दिखता है तो मैंने उपर से भी स्टिच किया है और नीचे से भी एक स्टिच किया है तो यह मेरा दोनों हो गया है इस तरह से दिख्रा बहुत अच्छा दिख्रा था कि वेस साइज है और नीचे का भी हो चुका है अब हम करेंगे फ्रंट का स्टिचिंग तो यह दो पार से में दो नुए पार से थोड़ा सा उसे प्लिट्स लगा लूँगी पीछे से भी और आगे से भी बिल्कुल हाप से भी कम इंच तक हमें रखना है प्लेट्स का और 4 इंच तक हाइड में रखना है प्लेट्स को तो बहुत ही अच्छा फिनिशिंग के साथ लुक देगा हमारा और बैठका अच्छा है तो यह मैरा एक होगा है और दूसरा भी मैंने रेडी कर लिया है तो यह दो पार से एक अपड़ा अंदर से वाइट कलर का था रूपर से फ्लोरल प्रेंट था तो बहुत चमक रहा है वीडियो में तो मैंने ने कट कर लिया है और मैं उसे जो हमारा शोल्डर है न हो मैं दोनों तरब से अटेच कर रहे हूं हमें इसे डबल स्टिच करना है कि अपड़ा बहुत यह अच्छा था उसे आस्तर की जरुरत नहीं लगी मुझे मैंने अस्तर लाया था मैंने लगाया नहीं लेकिन इसे जरुरत नहीं अस्तर की तो मैंने लगाया इसको अब बहुत स्ट पड़ाय और टिकाव भी है तो यह मेरे दोनों स्टोर हो गए आटेच करके दूसरा भी हो रहा है कि डबल स्टिच करना है हमें कि अ कि अगर अगर वीडियो चैनल पर आते रहेंगे तो आपको सब्सक्राइब करना है अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी करना है शेयर करना है अब में स्लियोस अटेच कर हुए जो मैंने पहले कि ए थे स्लियोस तयार बिलकुल मिरवश्य से रखना है हमें इसनल को और अची तरफ स से अटेच करना है मैं और एक साढ़ हो गए में डुसरी साढ़ भी कर रह thrilled कि और हमें यहां डबल स्टिच करना है स्लूज को तो मेरे एक बार हो गए अब नीचे से भी मैंने इसे कट कर गई हूं भड़ा सा धागा निकल रहा तो इसे भी में फोल्ड करके जो हमने बॉटम में किया था ना नेचे वाले हिस्से में वेसा है में फोल्ड करके इसे अच्छा सा एक स्टिच लगा रहे हूं स्टिच लगाने के बाद कुछ ऐसा दिखता है बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमें स्टिच लगानी है इधर उधर नहीं स्टिच जाना चाहिए तो यह बहुत ही अच्छा कावल दिख रहा है स्लूज का कि मेरे दोनों स्लिव अटेच करके हो गया है मैंने पाइपिंग भी किये मैंने ओफ कैमेरा पाइपिंग किये वीडियो बहुत ही लंबा हो रहा थे इसलिए मैं शॉर्ट में इसकी फिटिंग बता रहे हूं आपको सिर्फ फिटिंग करने ही हमें दोनों साइड की अब मैं वेस्ट साइज अटेच कर रहे हूं और दूसरी साइड के भी में फिटिंग कर रहे हूं जो हमने लिया था 28 साइज है वेस्ट का तो यह मैंना पूरा हो गया है तो अकर आप मेरे चैनल पर नए है तो भी सब्सक्राइब टो माई चैनल पहनने के पाद बहुत ही अच्छा अच्छा दीख रहा था तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई